हे फ्रेंड्स तो काफ़ी क्विक REVIEW में बात करेंगे मेरे फेवरेट डायरेक्टर माइक फ्लैनागन की तरफ से बनाया गया एक और कंटेंट जो कि हाँ नॉवेल की अडेप्टेशन है, जिसकी अडेप्टेशन में उनकी मेहनत बहुत नहीं बल्कि काफ़ी अच्छी तरीके से निखर कर आती ही है और साथ ही साथ Netflix की वो क्या कहते हैं दी वो भी निकल कर आती है। लेकिन किस तरीके से और क्या आपको आपका समय शो पर देना भी चाहिए या नहीं, चलिए उन सारी की सारी डिटेल्स को एनालाइज करते हैं। जिस पर आगे बढ़ने से पहले अगर बात की जाए सीधे इसकी कहानी की, तो कहानी टाइटल के अकॉर्डिंग, टाइटल क्या था याद कर लो, the fall of the house of Usher, Usher, Usher जो भी है। तो इस सीरीज को Netflix पर बिल्कुल ईमानदारी के साथ हिंदी में रिलीज किया गया है। हिंदी डब अच्छी है, जिस शो को तो अनफॉर्चुनेट आप अपनी फैमिली के साथ बैठ करके नहीं देख सकते। रीजन है कुछ न्यूडिटी। बाकी यहाँ कंटेंट की बात की जाए तो माइक फ्लैनागन अपने कंटेंट के साथ बहुत ही ज्यादा ऑनेस्ट रहते हैं, जिसमें इस बार भी उनकी तरफ से कंटेंट कैसा दिया गया है वो मुझे आपको वो कहते हैं ना ज्यादा डिटेल में जाकर के बताने की जरूरत है नहीं, क्योंकि उनका कंटेंट अगर बिल्कुल ही नई ऑडियंस को दिखा दो, जो लोग इस तरीके का कंटेंट नहीं देखते, तो वो चीजें उनकी नजर में निकल कर आती है बोरिंग। लेकिन हम जैसे फैंस जो इस तरीके का कंटेंट कंज्यूम करते हैं उनके लिए तो ये चीजें ट्रीट होती है, जिसमें इस बार माइक फ्लैनागन ने मुझे फिर से इंप्रेस करते हुए एक अच्छा कंटेंट दिया ही है, लेकिन कई सारी Netflix की बनाई गई के साथ, क्योंकि Netflix वाले उससे बिल्कुल भी बाज नहीं आते। और बात की जाए इसकी नॉवल की अडेप्टेशन की, तो हाँ कुछ लोगों ने जो नॉवल पढ़ी थी उनसे थोड़ी बहुत राय लेकर के जब मैंने बात की तो हाँ हर बार की तरह मुझे रिजल्ट में यही पता चला कि Netflix ने सारी की सारी चीजें अपनी तरफ से डाली है, जबकि ओरिजिनल नॉवल में उसका बिल्कुल भी जिक्र नहीं किया गया। इसलिए अगर Netflix वाले ऐसी फैमिली बनाएंगे और अगर उसे शो में दिखाएंगे तो फ्यूचर क्या होगा, सीरीज देख लो, एंड में समझ जाओगे। बाकी अगर स्मार्ट ऑडियंस हो, हाँ हाँ मेरी तरह, तो आप इसके कंटेंट की शुरुआत के कुछ ही एपिसोड्स के बाद इसके एंड को बहुत ही अच्छी तरीके से प्रेडिक्ट कर लेते हो, जैसा मैंने किया था। हाँ उसी लेडी के कैरेक्टर को लेकर के असल मायने में वो है क्या, उसके पास क्या है, यही सारी की सारी चीजें जो बिल्कुल भी मेरे लिए सरप्राइजिंग का एलिमेंट नहीं बन पाई। यानी देखा जाए तो माइक फ्लैनागन का ये कंटेंट बस इसकी पेस्टिंग और जो स्टोरी टेलिंग होती है पास्ट प्रेजेंट को दिखा करके कंफ्यूज करने वाली, उन सभी की ट्रिक काफी ज्यादा अच्छी है। लेकिन अगर ऑनेस्टली कहूँ तो मैं माइक फ्लैनागन से कुछ और अच्छा चाहता हूँ, जो इस बार मुझे लगता है कि उनकी तरफ से बिल्कुल भी ईमानदारी से या फिर उतनी अच्छे से नहीं दिया गया, या फिर हो सकता है कि इसके पीछे का रीजन उनके Netflix छोड़कर जाने का हो, जिससे कि अब वो मूव ऑन करके सीधे प्राइम वालों के पास चले गए हैं। यानी Netflix की बकचोदी उनसे भी झेली नहीं जा रही थी, जिसकी अब अगर खुलकर बात की जाए तो हाँ ये काफी बड़े या फिर कहो काफी रईस लोग हैं। तो आप अगर कहोगे कि रईसों के वो जो शौक होते हैं वो कुछ इसी तरीके के होते हैं, तो माफ कीजिएगा, सभी रिच पीपल इतने भी ज्यादा भाई इस लेवल के तो नहीं होते होंगे। हाँ लेकिन अगर परसेंटेज की बात की जाए तो सत्तर परसेंट में से तीस परसेंट, लेकिन इस तरीके का यार बहुत ही ज्यादा फोर्सफुली था, जिसमें आप अगर हर जगह नजर घुमाओ तो आपको इस सीरीज में कहीं डांडिया तो कहीं दो यूनिवर्स का इंकर्जन देखने के लिए मिलता रहता है। लेकिन हाँ उसे बिल्कुल भी गलत वे में मत ले जाना, क्योंकि बात है कैरेक्टर को दिखा करके आपके मुंह पर थोपा जाता है कि हाँ फ्यूचर कुछ इसी तरीके का है, और हाँ एंडिंग भी इसी में दिखा दी गई है कि आपका अंत भला नहीं होगा, जो कि हाँ मेरी नजर में स्पॉइलर नहीं है, क्योंकि ये डिटेल्स आपको स्टार्ट के ही एपिसोड को देख करके पता चल जाती है कि आगे और क्या क्या देखने के लिए मिलेगा और ये जो बैकग्राउंड में सारे कैरेक्टर्स दिख रहे हैं इनका क्या होगा, क्योंकि टाइटल में ही वो डिटेल हमें बिल्कुल ही मुंह पर फेंक कर मारी गई है। आई मीन गॉथिक हॉरर अच्छी तरीके से अपनी पेस्टिंग को पकड़ करके चलता है, जिसमें Netflix वालों ने बजट की किसी भी तरीके की कमी नहीं रखी है। बाकी नेपोटिज्म तो आपको माइक फ्लैनागन की फिल्मों में और हाँ सीरीज में भी देखने के लिए मिलता है, यानी कि उनकी वाइफ का फ्री पैकेज जिसमें इस बार भी वो आपको इस सीरीज में नजर आती है। इसके अलावा बाकी कई और अच्छे से अच्छे एक्टर्स अपनी अच्छी ही परफॉर्मेंस देते हुए इस सीरीज को कहीं ना कहीं ढंग का एंड दिलवा देते हैं। बाकी हाँ डांडिया यूनिवर्स को छोड़ करके कट्टर फेमिनिस्ट भी आपको इस सीरीज में देखने के लिए मिलेगी और हाँ उनके विचार और हाँ बर्बादी भी, जिस सीरीज का अंत देख करके मैं काफी ज्यादा खुश था। लेकिन खैर अब इन चीजों से हटकर अगर ऑनेस्टली सारी की सारी चीजों की बात की जाए तो अगर आप इस सीरीज को माहौल बना करके देखोगे तो अंदर से थोड़ा बहुत डर लगेगा। हाँ इसके कुछ जंपस्केयर को लेकर के, बाकी अगर आप यही चीज सोच करके बैठोगे तो डर नहीं लगेगा, क्योंकि मैंने इसको देखते वक्त एक अच्छा रात का टाइम चुना था। साढ़े आठ घंटे की सीरीज है, यानी कि एक एक एपिसोड एक घंटे से थोड़े ज्यादा बड़े हैं, जिन सभी को मिला करके ये सीरीज आपका बहुत ही अच्छा टाइम लेती है, जो कि हाँ मैंने इस सीरीज पर दिया है। और फिर कैसे देखने के बाद मैं यही कहूंगा कि गॉथिक हॉरर में अगर आप अपनी लिस्ट को टिक कर रखना चाहते हो कि मैंने कंटेंट देखा है तो इसे एक मौका जरूर देना, जो कि हाँ ये सीरीज मेरी नजर में तो डिजर्व करती है। इसलिए अब सीधे पॉइंट की बात की जाए तो हाँ क्रिटिक्स को हो सकता है कि इस तरीके का फ्यूचर काफी ज्यादा पसंद आए कि इतनी सारी प्रेजेंटेशन जो ओवरलोड उन्हें दी जा रही है वो आने वाला फ्यूचर है, तो माफ कीजिएगा मैं उस फ्यूचर से पूरी तरीके से अपने हाथ पीछे खींचूंगा, जिसमें क्रिटिक्स इस सीरीज को सीधे सीधे ला करके ए माइनस की कैटेगरी में रखेंगे। तो वहीं मास ऑडियंस की बात की जाए तो अनफॉर्चुनेट मास ऑडियंस इस तरीके के कंटेंट को बिल्कुल भी इंजॉय नहीं करती है, यानी कि उनके लिए ये बोरिंग कंटेंट सीधे सीधे सी माइनस की कैटेगरी डिजर्व करता है, जिनसे हटकर यानी कि थोड़ा अपना लेवल बढ़ाकर मैं इसकी रेटिंग की बात करूँ तो माइक फ्लैनागन अच्छी स्टोरी प्रेजेंटेशन ऑनेस्टी के साथ कुछ वक्त को छोड़ दो तो मेरी नजर में बी की कैटेगरी तो डिजर्व ही करती है। लेकिन खैर ये मेरा ओपिनियन है। Netflix की The Fall of the, खैर जाने दो, टाइम वेस्ट नहीं करते, सीधे मुद्दे की बात करते हैं जिस पे आपकी क्या राय बनती है वो आप मुझे कमेंट में लिखकर बताइएगा। बाकी मैं हूं Aziz, movies talk channel like share और Subscribe भूलना मत। मिलूंगा जल्दी ही दूसरी किसी वीडियो में, टिल then Tata.
You're still here. It's over. Go home.